मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में Rajasthan जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके आए और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। साथ ही रोजाना Rajasthan जीके के ऐसे ही important question पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan जीके के important question की वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan राज्य में सरसों खल आधारित विद्युत संयंत्र स्थित है। Rajasthan के अंदर सरसों खल पे आधारित विद्युत संयंत्र जो कि किस जिले के अंदर है, बहुत important question है, जल्दी से आप लोग आंसर कमेंट करके बताइएगा। तो सरसों खल आधारित जो विद्युत संयंत्र है वो अलवर के अंदर है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करें, Rajasthan राज्य में कचरे से बिजली बनाने का पहला कारखाना कहाँ लगाया गया है? बहुत important question है, एग्जाम में प्रश्न दो तीन बार पूछा जा चुका है और आगे भी आ सकता है कि Rajasthan के अंदर कचरे से बिजली बनाने का पहला कारखाना जो कि किस जिले के अंदर लगाया गया था, जल्दी से आप लोग आंसर कमेंट करके बताइए। तो सही उत्तर रहेगा जयपुर के अंदर, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें, Rajasthan राज्य में सौर ऊर्जा चलित मिल्क चिलिंग प्लांट जो कि किस जगह पे है? Rajasthan के अंदर, Rajasthan के अंदर सौर ऊर्जा द्वारा चलाया जा रहा मिल्क चिलिंग प्लांट जो कि किस जगह पे है, जल्दी से आप लोग आंसर बताइएगा। तो मिल्क चिलिंग प्लांट जो कि भरतपुर के अंदर है और ये सौर ऊर्जा से चल रहा है, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, I am India limited द्वारा Rajasthan के किस जिले में 13.6 मेगावाट का पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। I am India limited द्वारा Rajasthan के किस जिले के अंदर 13.6 एमवी का पवन ऊर्जा संयंत्र Rajasthan के किस जिले में लगाया गया है? आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा और वीडियो के अंदर ईमानदारी से बताइएगा 25 में से आपके कितने सही हुए, इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर कमेंट में बताइएगा। तो यहाँ पे सही उत्तर रहेगा Hanumangarh, option C. Question number five की बात करें, Rajasthan में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड किसे कहा जाता है? Rajasthan के अंदर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है किसे कहा जाता है? तो गोडाउन को, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, Rajasthan राज्य में सर्वाधिक मसाले उत्पादित होते हैं। Rajasthan के अंदर सबसे ज़्यादा मसाले उत्पादन होते हैं वो कहाँ पे होते हैं, किस जिले के अंदर? तो बारह में, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, निम्न में से जोजोबो पौधा भारत में कहाँ से लाया गया? जोजोबो पौधा जो है भारत में कहाँ से लाया गया था? तो इसे इजराइल से लाया गया था और Rajasthan में इसका उत्पादन भी होता है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, निम्न में से सोयाबीन की कृषि मुख्यतः Rajasthan राज्य के किस भाग में होती है? Rajasthan के अंदर सोयाबीन की जो खेती है वो मुख्य रूप से किस भाग में होती है? तो एक दक्षिणी पूर्वी भाग में होती है। ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, निम्न में से भारत में इसबगोल का सर्वाधिक उत्पादन होता है। भारत में इसबगोल का सर्वाधिक उत्पादन होता है जो कि Rajasthan के अंदर ही। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, वह कौन सी फसल है जिसके उत्पादन व क्षेत्रफल दोनों की दृष्टि से Rajasthan राज्य का देश के अंदर पहला स्थान है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप लोग उत्तर जरूर बताइएगा। और वीडियो के अंत में आप सभी से एक मोस्ट important question पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। वह कौन सी फसल है जिसके उत्पादन और क्षेत्रफल दोनों की दृष्टि से Rajasthan राज्य का इंडिया के अंदर पहला स्थान है, जो कि बाजरा है, यहाँ पे गेहूं नहीं होगा। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, देश का एकमात्र देश का एकमात्र अभ्यारण्य जो भेड़िए के लिए प्रसिद्ध है, जहां भेड़िए प्रजनन करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देश का एकमात्र अभ्यारण्य जो भेड़ियों के लिए प्रसिद्ध है और जहां पे भेड़िए प्रजनन करते हैं, सही उत्तर रहेगा कुंभलगढ़ अभ्यारण्य। ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, Rajasthan राज्य के पश्चिमी भाग में वनस्पति नष्ट होने का प्रमुख कारण। Rajasthan राज्य के पश्चिमी भाग के अंदर वनस्पति नष्ट क्यों होती है, इसका प्रमुख कारण क्या है? वहाँ पे खनन हो गया, अत्यधिक पशुचारण हो गया, कृषि हो गया, पर्यटन हो गया। सही उत्तर आप लोग कमेंट में बताइए। तो वहाँ पे वनस्पति नष्ट होती है सबसे ज़्यादा पशुओं के चरने की वजह से, यानी अत्यधिक पशुचारण से। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, Rajasthan में मरु सॉरी राष्ट्रीय मरुद्यान में कौन सा दुर्लभ पक्षी पाया जाता है? Rajasthan के राष्ट्रीय मरुद्यान में कौन सा दुर्लभ पक्षी पाया जाता है? तो वहाँ पे गोडाउन पाया जाता है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य में तिलहनों का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? Rajasthan के अंदर तिलहनों का जो सबसे ज़्यादा उत्पादन है वो किस जिले के अंदर होता है? important question, आप लोग आंसर जरूर कमेंट में बताइएगा। तो Rajasthan के अंदर तिलहनों का जो सर्वाधिक उत्पादन है वो गंगानगर के अंदर होता है। अगर कपास की बात की जाए तो भी गंगानगर है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, निम्न में से उत्पादन क्षमता की दृष्टि से Rajasthan राज्य का सबसे बड़ा सीमेंट कारखाना। उत्पादन क्षमता की दृष्टि से Rajasthan का सबसे बड़ा सीमेंट कारखाना सीरीज सीमेंट, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, जैसलमेर जिले में प्राकृतिक गैस के नए विशाल भंडार कहाँ पे मिले? जैसलमेर जिले में प्राकृतिक गैस के नए विशाल भंडार कहाँ पे मिले? डांडेवाला के अंदर है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, नागौर जिले के मकराना में किस प्रकार का संगमरमर मिलता है? यहाँ पे आप जानते हैं पूरे इंडिया का, पूरे भारत का मकराना के अंदर सबसे अच्छा संगमरमर पाया जाता है। अगर बात की जाए संगमरमर की सबसे बड़ी मंडी जो कि किशनगढ़ के अंदर है, तो हम ये बात कर रहे हैं कि नागौर जिले के मकराना में किस प्रकार का संगमरमर पाया जाता है, तो कैल्सीसाइटिक है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, Rajasthan के किस जिले में अग्नि अवरोधक ईंटों का निर्माण किया जाता है? Rajasthan के किस जिले के अंदर अग्नि अवरोधक ईंटों का निर्माण किया जाता है? हमने बात की थी अभ्रक की ईंटें भीलवाड़ा में बनाई जाती है। अगर बात की जाए अग्नि अवरोधक ईंटें जो कि बीकानेर में बनाई जाती है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, निम्न में से बेगू किसान आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? देखिए Rajasthan के अंदर बेगू और बिजोलिया किसान आंदोलन बहुत फेमस है और सबसे लंबे समय तक बिजोलिया किसान आंदोलन चला था। अभी हम बात कर रहे हैं बेगू किसान आंदोलन जो इसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्कीस के अंदर, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, Rajasthan में राज प्रमुख के स्थान पर राज्यपाल का पद किसके द्वारा सर्जित किया गया? वेरी वेरी important question है, एग्जाम में प्रश्न कई बार पूछा गया, आप लोग याद कर लेना। Rajasthan में राज प्रमुख के स्थान पर राज्यपाल का जो पद है किसके द्वारा सर्जित किया गया? सातवें संविधान संशोधन के द्वारा, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, देश में Rajasthan राज्य का चूना पत्थर उत्पादन की दृष्टि से कौन सा रैंक है? देश के अंदर, इंडिया के अंदर Rajasthan का चूना पत्थर उत्पादन में कौन सा स्थान है? तो दूसरा स्थान है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, निम्न में से चूना पत्थर पाया जाता है Rajasthan के अंदर, सॉरी जो है चूना पत्थर है वो कहाँ पे पाया जाता है? तो ये अवसादी शैलों से प्राप्त होता है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, निम्न में से खनिजों की दृष्टि से Rajasthan राज्य का कौन सा भाग समृद्ध है? खनिजों की दृष्टि से Rajasthan राज्य का कौन सा भाग समृद्ध है? जो कि यहाँ पे देखा जाए तो अरावली प्रदेश होगा, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, निम्न में से वह कौन सा खनिज है जिसका उपयोग मुख्यतः विकिरणों से रक्षा में किया जाता है? वह कौन सा खनिज है जिसका प्रयोग जो है मुख्य रूप से विकिरणों में रक्षा में किया जाता है? तो सीसा, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, कौन सा खनिज हरी अग्नि कहलाता है? इनमें से कौन सा खनिज है जिसे हरी अग्नि भी कहा जाता है? जल्दी से आप लोग आंसर कमेंट में बताइएगा। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा, पन्ना को हरी अग्नि भी कहा जाता है।
चलिए दोस्तों बात करते हैं आज का मोस्ट important question आप सभी के सामने। इसका आंसर आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो भी आप लोग कोशिश ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Rajasthan में भेड़ की सर्वश्रेष्ठ नस्ल या भारतीय मेरिनो कहा जाता है, किसे कहा जाता है, किस नस्ल को भारतीय मेरिनो कहा जाता है? Rajasthan के अंदर भेड़ की सबसे अच्छी नस्ल या फिर किस नस्ल को भारतीय मेरिनो कहा जाता है, आप लोग कमेंट में बताइएगा। और ये भी बताइएगा कि 25 में से आपके कितने सही हुए, ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेकर कोई डाउट और राय या सुझाव देना आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है लाइक कर देना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। आपको डेली Rajasthan GK के ऐसे important question के वीडियो मिलते रहेंगे। आपकी तैयारी बहुत अच्छी तरीके से करवा दी जाएगी, क्योंकि इनमें से आपको सारे important question मिल रहे हैं, या तो वो एग्जाम में पूछे गए या फिर पूछे जा सकते हैं। आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you, best of luck, bye bye.